नमस्कार जूनियर्स, मेरा नाम है Aditya Sharma और आप देख रहे हैं Commerce Bhaiya. सर आज हम लोग बात करने वाले हैं MANAGEMENT ACCOUNTING के बारे में। MANAGEMENT ACCOUNTING के लिए मुझे बहुत टाइम से क्वेरी आ रही है, भैया ये सब्जेक्ट थोड़ा सा डिफिकल्ट है और ये सब्जेक्ट थोड़ा सा अटपटा सा है, थोड़ा सब्जेक्ट अजीब सा है, समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि नॉर्मल जो आप अकाउंट्स पढ़ते हैं वो थोड़ी अलग होती है और MANAGEMENT ACCOUNTING थोड़ी सी अलग है। सो आइए बात करते हैं MANAGEMENT ACCOUNTING के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की इस वीडियो के अंदर। शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना किसी प्रॉफिट लॉस के। सर इसका सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है आप लोगों का MANAGEMENT ACCOUNTING, फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग का डिफरेंस। इन तीनों के बीच का डिफरेंस आप लोगों को पता होना चाहिए। इन तीनों में से किसी दो को भी पूछा जा सकता है, क्योंकि रिपीटेडली एक क्वेश्चन इन चीज़ों पे आ ही रहा है। या फिर MANAGEMENT ACCOUNTING, सिंपली आप लोग सिर्फ MANAGEMENT ACCOUNTING को एक्सप्लेन करो, क्या होती है MANAGEMENT ACCOUNTING, या फिर फाइनेंशियल अकाउंटिंग और MANAGEMENT ACCOUNTING को एक्सप्लेन करो, या फिर मैनेजमेंट और कॉस्ट अकाउंटिंग को एक्सप्लेन करो। तो ये आप लोगों का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसको आप लोगों को कवर करना पड़ेगा। सेकंड टॉपिक आप लोगों का जीरो बेस्ड बजटिंग। तो इस टॉपिक को भी आप लोग कर सकते हैं, ये पिछले दो तीन पेपर्स के अंदर रिपीट हुआ है। नेक्स्ट एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि है break even point. Break even point economics के अंदर भी होता है और ब्रेक इवन पॉइंट इस अकाउंटेंसी के अंदर भी है। तो MANAGEMENT ACCOUNTING में ब्रेक इवन पॉइंट के ऊपर बहुत क्वेश्चन आते हैं। ब्रेक इवन पॉइंट कैसे निकालते हैं ये भी आप लोगों को आना चाहिए। नेक्स्ट आप लोगों का ratios and cash flow statement. Ratios के बारे में बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों के पूछे जाते हैं, मतलब रेशियोज के रिगार्डिंग आप लोगों से ए बी सी डी करके पार्ट्स पूछे जाएंगे कि ये वाला रेशियो निकालो, वो वाला रेशियो निकालो, या फिर ये रेशियो दे रखे तो इससे ये वाला चीज़ निकालो, वो वाली चीज़ निकालो। तो ऐसे करके आप लोगों से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसके अलावा कैश फ्लो स्टेटमेंट की थोड़ी सी थ्योरी भी आप लोगों को पता होनी चाहिए कि क्या थ्योरी का मतलब, क्योंकि कैश फ्लो स्टेटमेंट थ्योरी में भी पूछा जा सकता है और प्रैक्टिकल क्वेश्चन भी उसका पूछा जा सकता है। एंड इसके अलावा बैलेंस शीट बनाना भी आप लोगों को आना चाहिए कि कैसे बैलेंस शीट बनाते हैं। अगर आप लोग की किस्मत अच्छी रही, ईजी क्वेश्चन आएंगे तो उसमें बैलेंस शीट का भी एक क्वेश्चन जरूर आ सकता है। नेक्स्ट टॉपिक आप लोग का डिसीजंस। देखो MANAGEMENT ACCOUNTING के अंदर आप लोग को नौ अलग अलग टाइप के या फिर आठ या नौ अलग अलग टाइप के डिसीजंस लेने पड़ते हैं। तो वो डिसीजंस कौन कौन से होते हैं, जैसे कि बाय और मेक डिसीजन हो गया, या फिर अलग अलग तरीके के बहुत सारे डिसीजन वहाँ पे होते हैं। तो आप उन डिसीजंस के बारे में अच्छे से एक बार पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट टॉपिक आप लोगों का कॉस्टिंग के रिगार्डिंग मार्जिनल और अब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आप लोगों का रिपीटेडली पूछा जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों का material cost variance, material price variance, material mix variance, material usage variance. तो ये अलग अलग टाइप के मटेरियल वेरिएंसेस आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये रिपीटेडली पूछा जा रहा है, इसका एक क्वेश्चन प्रैक्टिकल में जरूर आ जाता है, तो आप इसको जरूर कर लेना। इसके अलावा लास्ट क्वेश्चन आप लोगों का फ्लेक्सिबल बजटिंग के ऊपर। फ्लेक्सिबल बजटिंग आप लोगों का जरूर आ सकता है, मतलब ये टॉपिक दो तीन बार रिपीट हो चुका है, तो मैं आप लोगों को कहूंगा कि बजटिंग के अंदर फ्लेक्सिबल बजटिंग आप एक बार अच्छे से पढ़ लीजिए। वैसे तो बजटिंग के दो टाइप्स होते हैं, तो फ्लेक्सिबल बजटिंग उसमें से ज़्यादा रिपीट हो रहा है, तो आप इसको एक बार अच्छे से पढ़ सकते हैं। बाकी ये थे important topics MANAGEMENT ACCOUNTING। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक करो, शेयर करो अपने ज़्यादा से ज़्यादा क्लासमेट्स तक, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।